देखिए भाई क्वेश्चन आपका फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, ध्यान से सुनना। आधुनिक युग की मीरा के नाम से किसे जाना जाता है? आधुनिक युग की मीराबाई, आधुनिक युग की मीराबाई निम्नलिखित में से किस ऑप्शन को बोलते हैं? तो याद रखना महादेवी वर्मा को, महादेवी वर्मा को। लेकिन आपसे पूछ लेगा आधुनिक भारत का पिता, आधुनिक भारत का पिता, आधुनिक भारत का पिता, आधुनिक भारत का पिता याद रखना। तो आधुनिक भारत का जो पिता है दोस्तों वह हो जाएगा आपके राजा, राजा राम, राम मोहन राय, राजा राम मोहन राय आपके। ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत नहीं। मनीष कहां पे है? कोई दिक्कत नहीं। आधुनिक भारत की मीराबाई कौन है भाई आपके? महादेवी वर्मा। और महादेवी वर्मा की एक रचना याद रखनी है, महादेवी वर्मा की एक पुस्तक का नाम याद रखिए, और पुस्तक का नाम है यामा। क्या नाम है भैया? यामा। यामा नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? महादेवी वर्मा के द्वारा लिखी गई। कोई दिक्कत नहीं यहां तक। अगले प्रश्न में बढ़िए। अगले प्रश्न पे क्या दिखा, एक नंबर प्रश्न किसका सही है कमेंट करके बताओगे सारे विद्यार्थी। आगे देखिए भाई, अगले प्रश्न में क्या दिया, बजट को किस सूची में रखा गया? बजट को किस सूची में रखा गया है दोस्तों? पीडीएफ के लिए अगर आपको पीडीएफ चाहिए जीके से रिलेटेड आपके, तो इस नंबर से व्हाट्सएप से जुड़ जाना और आपको पीडीएफ मिल जाएगी। कोई चार्ज नहीं है दोस्तों, कोई पीडीएफ का चार्ज नहीं, बस एक चार्ज लगेगा। आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना पड़ेगा। अगर कोई विद्यार्थी करता तो उसी को पीडीएफ दी जाएगी बिल्कुल फ्री। जितनी भी आपके जीके क्लास हो चुके हैं आगे होगी भाई साहब, ये याद रख लेना दोस्तों। प्रश्न में देखिए बजट को किस सूची में रखा गया। बजट देखो, बजट होता आपके केंद्र सरकार का, केंद्र सरकार का, और आपके किसका होता है भैया? आपके राज्य सरकार का। किसका होता है? राज्य सरकार का। तो बजट किस सूची का विषय? संघ सूची का, राज्य सूची का, समवर्ती सूची का, इनमें से कोई नहीं। देखो बजट आपके केंद्र और राज्य दोनों मिलकर आपके, तो यानी कि राज्य भी तो बताता है कि हमारे पास इतने यानी कि कम पैसे पड़े उस क्षेत्र में, तो आप इसको भी लिए। तो ये दोनों मिलके काम करते हैं, तो दोनों मिलके जो काम करेंगे वो किसमें आएगा? समवर्ती सूची में। किसमें आएगा दोस्तों? समवर्ती सूची में। एक बात और ध्यान से सुनना, अगर प्रश्न आ जाए समवर्ती सूची को कहां से लिया गया, समवर्ती सूची को कहां से लिया गया, तो याद रखना ऑस्ट्रेलिया के संविधान से, ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। तो प्रश्न बनेगा, हमारे संविधान में पहले दो ही सूचियां थी, संघ सूची और राज्य सूची। तीसरी सूची को कहां से लिया गया? ऑस्ट्रेलिया से। अगर प्रश्न आ जाए गुरुजी ये सभी जो हमारी सूची है ये कौन सी अनुसूची के अंदर है, कौन सी अनुसूची के अंदर है, तो अनुसूची याद रखना भैया सातवीं। तो आपसे प्रश्न मिलेगा भारत में शक्तियों का बंटवारा, भारत में जो कानून का बंटवारा किया गया है कि केंद्र सरकार इस चीज पे कानून बनाएगा, राज्य सरकार इस चीज पे कानून बनाएगा, दोनों मिलके जो काम करेंगे वो किसमें आएंगे भैया? समवर्ती सूची में। तो समवर्ती सूची, राज्य सूची, संघ सूची, याद रखना ये आपके सातवीं अनुसूची में। किसमें भैया?
और एक बात और याद रखना, अगर प्रश्न आ जाए राज्य सूची के विषय कितने, राज्य सूची के वर्तमान में विषय 101 विषय, कितने विषय? 101 विषय है। पहले ये 100 ही विषय थे, अब एक और बढ़ा दिया। इसके विषयों की अगर बात की जाए तो इसके टोटल विषय कितने भैया आपके, कितने बताओगे? पहले आपके छियासठ थे, पांच कम करे इकसठ, एक और जोड़ दिया, कितने हो गए आपके? बासठ। समवर्ती सूची के अंदर पहले बावन विषय थे, अब इसके अंदर कितने विषय मिलेंगे आपको? तिरपन। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है, अगर इनमें से आ जाए कौन सी सूची के अंदर जनगणना आती है, कौन सी सूची के अंदर जनगणना, जनगणना आती है। अब जनगणना कौन कराता है? केंद्र सरकार। अब केंद्र सरकार का किसमें आएगा? केंद्र जो काम करेगी वो किसमें, राज्य जो करेगी वो, और दोनों मिलके काम करेंगे वो समवर्ती सूची। तो ऐसे याद रखना दोस्तों। अगले प्रश्न को देखिए क्या दिया गया नेक्स्ट क्वेश्चन को, राष्ट्रीय ध्वज के प्रारूप को संविधान सभा में कब जोड़ा गया? हमारा जो राष्ट्रीय ध्वज है इसे संविधान का, यानी कि संविधान में इसे दर्जा कब दिया गया दोस्तों, ये बताना आपको। राष्ट्रीय ध्वज को, राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई चौड़ाई का अनुपात पूछो तो, राष्ट्रीय ध्वज में रंगों की संख्या पूछो तो रंगों की संख्या चार है। कितनी है? क्योंकि एक आपके वो चक्कर है ना जो अशोक चक्कर, वो आपके गहरा नीला है, वो कैसा है? गहरा नीला, नेवी ब्लू, उसको जोड़ने के बाद में आपके कितने हो जाएंगे? राष्ट्रीय ध्वज की अगर बात की जाए, इसका एक जनक पूछेगा, क्या पूछेगा? जनक। तो याद रखना पिगली, पिगली वेंकैया, वेंकैया, पिगली वेंकैया। और इसको अपनाया गया था आपके 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, कहीं दिख रहा है क्या? 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रीय ध्वज को एक तिरंगे के रूप में अपनाया गया भारतीय संविधान के अंदर दोस्तों। अरे सेशन को शेयर करें भाई सारे विद्यार्थी। अगले पॉइंट को देखिए क्या दिया गया नेक्स्ट क्वेश्चन को, ते बंद कर दी दिखे क्लास। आगे देखिए रेल बजट को सामान्य बजट से, देखो रेल बजट को सामान्य बजट से किस वर्ष अलग किया गया, एक तो ये प्रश्न मिलेगा। इसको अलग किया गया था भाई आपके 1924 में। कब अलग हुआ था ये? लेकिन वापस जोड़ दिया, वापस क्या कर दिया? जोड़ दिया। तो याद रखना आपके 2016 और 2017 के अंदर तो प्रश्न मिलेगा गुरुजी पहले आम बजट और रेल बजट दोनों एक साथ थे, किससे पहले थे? 1924 से। 1924 में इन दोनों को क्या क्या कर दिया? अलग कर दिया। वापिस इनको कब जोड़ दिया? 16-17 में। तो रेल बजट को सामान्य बजट से अलग निकालने के लिए कमेटी बनी, एक समिति बनी जिसका नाम आता है ओकवर्थ समिति। क्या नाम आएगा? ओकवर्थ समिति। रेलवे का बहुत अच्छा प्रश्न है और आपके एसएससी जीडी में आने वाला प्रश्न है दोस्तों ये। एसएससी जीडी के अंदर, एसएससी जीडी में एक प्रश्न पूछा गया था कि पृथ्वी के वायुमंडल में सर्वाधिक गैस कौन सी पाई जाती है? नाइट्रोजन। अभी एक प्रश्न आया था कि पृथ्वी का जो अंतरिक्ष से आसमान दिखता है वो कैसा दिखता है? अंतरिक्ष से आसमान काला, अंतरिक्ष से धरती कैसी दिखाई देती है? नीली दिखाई देती है। कर लोगे?
अगले पॉइंट को देखिए भाई, अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन को क्या दिया गया है। प्रश्न संख्या पांचवा, भारतीय तिरंगे झंडे के बीच चक्कर में कुल कितनी तिल्लियां हैं? कई बार ये ऐसा प्रश्न मिलेगा, इसके बारे में ध्यान से सुनना। इसका एक प्रश्न आता है कि जो आपका अशोक चक्कर है, क्या है भैया ये अशोक चक्कर, सुनना मेरी बात, अशोक चक्कर, इस अशोक चक्कर को कहां से लिया गया है? सारनाथ से। कहां से लिया गया है? और सारनाथ के अंदर जो चक्कर है ना दोस्तों, सारनाथ में जो चक्कर है उसके अंदर कितनी तिल्लियां हैं? लेकिन हमने बत्तीस नहीं ली, कितनी ली है दोस्तों? चौबीस। इन तिल्लियों का रंग भी पूछेगा, रंग याद रखना नेवी, नेवी ब्लू। क्या बताओगे? नेवी ब्लू, यानी कि गहरा, गहरा नीला। लिख ले भाई ये बात, लिखता क्यों नहीं है तू ये बता दे। चश्मा कौन तारू, मैं पागल हो रहे हैं यार, आपके लिए पढ़ा रहा हूं भाई, काम का लिखो एक एक दो दो बातें। सॉरी सर, सर कल बता रहे थे कि ब्लैक कलर का चश्मा, अरे कौन है यो आरू उरू को मैं ज्यादा ज्यादा करोगे ब्लॉक कर दूंगा मैं। भारतीय तिरंगे झंडे के बीच में चक्कर में कुल कितनी तिल्लियां हैं? चौबीस। अब एक बात बताइए, जो तिरंगा है, ये जो झंडा है, इसका दिवस कब आता है? तिरंगा दिवस तो याद रखना बाईस जुलाई को। कब आता है भैया? लेकिन प्रश्न आएगा आपके झंडा दिवस, क्या आएगा? झंडा दिवस। तो वो सशस्त्र सेनाओं का झंडा दिवस है जो सात दिसंबर को। कब आता है? सात दिसंबर को। झंडा दिवस बोले तो सात दिसंबर, तिरंगे की बात बोले तो बाईस जुलाई। अगले पॉइंट को देखिए भाई, अगले प्रश्न में क्या दिया, नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वतंत्र भारत का प्रथम बजट किसने पेश किया था? तो कल वाली शाम की क्लास में अच्छे से पढ़ाया था मैंने। स्वतंत्र भारत का पहला बजट पेश किसने किया था? याद रखना दोस्तों, जो जॉन मथाई के घर जा रहा है वो गलत कर रहा है, क्योंकि वो रेलवे चला रहा है। क्या कर रहा है? रेलवे। रेलवे मंत्री कौन था देश का पहला? तो याद रखना आपके जॉन मथाई, ये पहला रेलवे मंत्री था। लेकिन स्वतंत्र भारत का पहला बजट पास करने वाला, यानी कि क्या मिलेगा आपको? वित्त मंत्री। और वित्त मंत्री का नाम है सेठी। क्या नाम है? आर के सेठी। आर के सेठी याद रखना आपको, उत्तर संख्या ए हो जाएगा आपके। डॉक्टर बी आर अंबेडकर याद रखना, ये हमारे देश के क्या थे? कानून मंत्री। क्या थे भैया? कानून मंत्री। आपको ये ध्यान देना है। डॉक्टर बी आर अंबेडकर भारतीय संविधान के पिता भी कहलाते हैं। डॉक्टर बी आर अंबेडकर को देश का पहला क्या बनाया गया? कानून मंत्री बनाया गया। यहां तक कोई दिक्कत नहीं है ना? कौन सा जॉन मथाई लिख दियो, रेलवे मंत्री। ये पहला रेलवे मंत्री की बात की मैंने, प्रथम। लेकिन आज वर्तमान में अश्विनी वैष्णव याद रखना है। वर्तमान में वित्त मंत्री जो पड़ता है उसका नाम क्या है? निर्मला सीतारमण। महिला है या आदमी है?
अगले प्रश्न में देखिए क्या दिए गए। प्रश्न संख्या सात गलत हो गया, पीट पीट के हड्डियां तोड़ दूंगा। भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर को भारत सरकार द्वारा कब अपनाया गया? भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर क्या है दोस्तों, ये बता दो पहले तो। राष्ट्रीय कैलेंडर का नाम क्या है? वेरी गुड दोस्तों, शक संवत। क्या नाम भैया? शक संवत। और इस शक संवत की अगर मैं बात करूं तो ध्यान देना, एक राजा था आपके, एक राजा था कनिष्क। कौन था भैया? कनिष्क। और कनिष्क नामक राजा ने, कनिष्क नामक राजा ने इसको चलाया। क्या किया? इसकी स्थापना की। क्या की भैया? और स्थापना कब की? अठहत्तर ईस्वी में। कब की भैया? अठहत्तर ईस्वी मिल जाएगा, नहीं तो इसको क्या बोलेंगे? एडी, जो वर्तमान का समय, अठहत्तर ईस्वी। और इसके अंदर कितने महीने होते हैं भैया? बारह महीने। कितने होते हैं? बारह महीने होते हैं। और याद रखना, पहले महीने का नाम, पहले महीने का नाम है आपके सामने चैत्र, और अंतिम महीने का नाम फाल्गुन। फाल्गुन यानी कि लास्ट महीना, और ये आपके फर्स्ट महीना। कोई दिक्कत नहीं है। अभी फाल्गुन मेरे हिसाब से लगा नहीं है, चौबीस है और चौबीस तारीख को खत्म होगा। चौबीस को यानी कि आज तारीख कितनी? बाईस, तेईस, शायद आज हो सका, सिर मीर को दिन हो सका, नहीं तो काल फागण लाग जाओ भाई। और घर की जो महिलाएं होती हैं इनको ये चीजें याद होती हैं, तो किसी महिला से पूछना पड़ेगा फाल्गुन लग चुका या नहीं लगा। अरे कोई नहीं, आरू लगा लूंगा, आज लगा लूंगा, बस तू खुश रह, ठीक है। हम्म, तो यहां तक कोई दिक्कत नहीं है क्या? भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर का नाम क्या है? शक संवत। शक संवत कौन सा राजा चलायो? कनिष्क ने। कौन सा वर्ष में चलायो? अठहत्तर ईस्वी में। और यो भारतीय संविधान में इसको राष्ट्रीय कैलेंडर का दर्जा दिया गया था बाईस मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को, बाईस मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को। और पहले महीने का नाम चैत्र माह और लास्ट का भैया फाल्गुन। कतई जहर लग रहे हो गुरुजी हो। अरे जहर खातर तो लगाया यो, एक आधन मार के छोड़ना है। <laughs> चले भाई अगले पॉइंट पे चलते हैं। हंसी मजाक में ही जीके याद होता है, जीके सीरियस लोग कभी याद नहीं होगा। स्वतंत्र भारत का या भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव, राष्ट्रीय जलीय जीव का नाम बताइए भैया क्या है? और ये पूर्णतः याद रखना, इनकी आंखें नहीं होती, इनकी आंखें नहीं होती। इनका नाम क्या है? गंगा डॉल्फिन, गंगा डॉल्फिन। और ये गंगा डॉल्फिन आपके सिंधु नदी, ब्रह्मपुत्र नदी और गंगा नदी, इनमें ये पाई जाती हैं। और डॉल्फिन को भारतीय राष्ट्रीय जलीय जीव की दर्जा कब मिला? दो हज़ार नौ में। और ये कहां पे पाई जाएगी? गंगा नदी में। तो याद रखना, गंगा नदी को राष्ट्रीय, राष्ट्रीय नदी कब बनाया? राष्ट्रीय नदी दो हज़ार आठ में। पहले नदी को मान्यता दी गई, फिर इसमें एक जीव पाया जाता है। अब इसको राष्ट्रीय जीव क्यों बनाया गया? तो जिस प्रकार से मछली को पकड़ते हैं ना, उसी प्रकार इसको पकड़ के खा ना जाए लोग। इसकी कमी हो रही है, लुप्त संख्या में आ रही है। रेड डाटा बुक में इनका नाम भी है।
घड़ियाल चिड़िया कोनी मगरमच्छ है। अरे घड़ियाल है चिड़िया बोले, खा जाओ तो पूरो ले जाओ मगरमच्छ। घड़ियाल, घड़ियाल का मतलब होता है मगरमच्छ, और ये चंबल नदी में बहुत पाए जाते हैं। किसमें भैया? और एक प्लस में एक नदी है कृष्णा नदी, कौन सी भैया? तो राजस्थान में चंबल नदियों के, चंबल नदी के अंदर ये घड़ियाल ही बहुत फेमस है। घड़ियाल मगरमच्छ के कैटेगरी के अंदर आते हैं। अंग्रेजी में क्या बोले? टैडपोल, को, क्रोकोडाइल। टैडपोल तो मिंडकी होंदो गो, क्रोकोडाइल होया के होयो, ठीक से के? अगला प्रश्न पे चलना। अड़ा के दे रखे देखो, वैट को सर्वप्रथम किस राज्य ने अपनाया था? एक तो वैट की फुल फॉर्म बताइए क्या है। वैट की फुल फॉर्म देखिए, बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, हरियाणा। वैट एक प्रकार का क्या है? सीमा शुल्क टैक्स है। सीमा शुल्क क्या है? एक प्रकार का टैक्स है। और वैट को अपनाने वाला पहला जो भारत का राज्य बना था वह आपको ध्यान देना हरियाणा। कौन सा बना था भैया? हरियाणा। एच आर, एच आर की सारी बातें भूल जाओ, एच आर की एक बात याद रखनी है, भारत का सबसे कम, भारत का न्यूनतम, न्यूनतम है सेक्स रेशो, सेक्स रेशो। अब प्रश्न आ जाएगा भारत के किस राज्य में सेक्स रेशो सबसे कम है? हरियाणा। किसका कम भैया? हरियाणा के 1000 पुरुषों पर महिलाएं रहती हैं 879। तो भारत के किस राज्य में सेक्स रेशो की मात्रा कम है दोस्तों? हरियाणा। और एक हरियाणा का पहला प्रश्न याद रखना है, राष्ट्रीय, राष्ट्रीय डेयरी, डेयरी अनुसंधान केंद्र, अनुसंधान संधान केंद्र। बस एक चीज याद रख ले एक बार, ये पड़ती है आपके करनाल में। तो देश की सबसे बड़ी दूध की जो डेयरी है वो कहां है? करनाल में। और हरियाणा किस राज्य से अलग हुआ? अगर प्रश्न आ जाए हरियाणा का जो राजकीय, राजकीय पुष्प है, पुष्प यानी कि फूल, ओरे फ्लावर, वो बताना है क्या है, बताइए। हरियाणा का राजकीय पुष्प फूल फ्लावर क्या है? अपना क्या है? पूरे भारत का क्या है? तो हरियाणा का भी क्या है? याद रखना, कमल आपके तीन राज्यों का है, जम्मू एंड कश्मीर, प्लस में कर्नाटक, और कोई नहीं बोलेगा, जीतिया बोलेगा। तीसरा बता कौन है? मारूंगा मैं, मारूंगा लाडी। भारत के तीन राज्य का है राजकीय फूल कमल। अरे वाह, कहां घूम रहा था तू? देख, पहले राजस्थान क्यों बोला? राजस्थान का पता है क्या है? रोहिड़ा। रोहिड़ा देखेड़ा है किधर? मैं दिखाऊंगा, क्लास खत्म हो जाने दे एक बार।
अरे रोज ना, रोइडा एक वृक्ष है जिसकी लकड़ी बहुत जैसे फर्नीचर वगैरह बनाने में काम में ले आती है, और उसके ऊपर पीले पीले गुलाबी गुलाबी कलर के फूल लगते हैं, और उसके अंदर एक थोड़ा सा रस पाया जाता है, वो मीठा लगता है खाने में। तुम्हारे बिहार में ये न्यू नाड़ हिलाओ, एक यूपी को बैठे न्यू कहा, हाँ तुम्हारे नहीं पाए जाते ये। <laughs> दस किलो की नाड़ न्यू मारा, हाँ हाँ मोर बना दियो तेरा मैं। प्रथम हिंदी सम्मेलन 1975 में, देखो हिंदी भाषा से रिलेटेड एक सम्मेलन किया गया। सम्मेलन इसलिए किया गया क्योंकि हिंदी का प्रयोग भारत में भी होता है, बाहर से अलग भी होता है। इसको लोकप्रिय बनाने के लिए इंटरनेशनल के अंदर, कहां पे सभी देशों में हिंदी को भी मान्यता मिले, इसलिए हम याद रखना पहला अंतरराष्ट्रीय, अंतरराष्ट्रीय हिंदी, हिंदी भाषा दिवस, हिंदी भाषा दिवस कब भैया? और ये सम्मेलन कहां लगा था? महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में। तो हिंदी भाषा का पहला सम्मेलन। और याद रखना अंतरराष्ट्रीय हिंदी भाषा दिवस कब आता है? दस है जनवरी, दस अंतरराष्ट्रीय हिंदी भाषा। लेकिन राष्ट्रीय, राष्ट्रीय हिंदी भाषा, हिंदी भाषा याद रखना आपके भैया चौदह सितंबर। और पहला जो हिंदी दिवस बना था वो दो हज़ार छह में मनमोहन की सरकार में। इतना मत पढ़ना, इतना याद रखना है, अंतरराष्ट्रीय हिंदी दिवस दस सितंबर, राष्ट्रीय हिंदी दिवस चौदह सितंबर। और हिंदी भाषा के लिए पहला सम्मेलन भारत में उन्नीस सौ पिचहत्तर में कहां लगा था? नागपुर को याद रखना संतरा नगरी, संतरा नगरी, संतरा नगरी का मतलब यहां पे क्या होते हैं? सर्वाधिक संतरे होते हैं भैया। संतरो, संतरो तो हमारे एक पड़ोसी है, पड़ोसी की बहू का नाम है संतरो। मेरी मम्मी पूछती है क्या कर रही है संतरो? अरे कछु ना कर रही, बस आंगन में झाड़ू निकाली है। हाँ बिहार से ला रखी है, बिल्कुल सही पकड़ा लाला, लाला सही पकड़ा रे। सैनवेट का संबंध किससे? सैनवेट, सैनवेट एक प्रकार का कर है। सैनवेट क्या एक प्रकार का कर है दोस्तों। और सैनवेट का जो संबंध है वो याद रखना हमारे उत्पादन से रिलेटेड है। किससे भैया? उत्पादन शुल्क से। उत्पादन शुल्क से सैनवेट का संबंध किस से रिलेटेड है भैया? आपके उत्पादन कर से। एक बात बताइए मुझे आप, जीएसटी क्या है? जीएसटी तो याद रखना जीएसटी एक क्या है? अप्रत्यक्ष, अप्रत्यक्ष, वेरी गुड, अप्रत्यक्ष कर। लाडले लगा ले उत्तर को, कोई नहीं बताएगा आपको। पूरी की पूरी जीके, पूरी की पूरी साइंस और पूरी की पूरी मैथ और रीजनिंग यूट्यूब के प्लेटफॉर्म पे ऑक्सफोर्ड कैरियर सेंटर जयपुर संस्थान आपको बिल्कुल फ्री फ्री फ्री। आठ बजे शुरू होती है क्लास और रात के नौ बजे तक क्लास चलती है दोस्तों।
रुचिका का उत्तर आया कि गुरुजी बी बताइए। आयकर कर नहीं है ये, आपका उत्तर मिलेगा यहां पर उत्पाद शुल्क कर। जीएसटी क्या है? कभी प्रश्न आ जाए जीएसटी क्या है, हाँ जीएसटी का पूरा नाम क्या है, फुल नेम, तो याद रखना good and services tax, Hindi में बोलते हैं वस्तु एवं, वस्तु एवं सेवा कर। कैसा कर है भैया, कैसा कर है, कैसा कर? अप्रत्यक्ष। अगले प्रश्न को देखिए क्या दिया गया। विश्व की सबसे प्राचीन लिखित भाषा का नाम बताना है। विश्व की प्र-, विश्व की सबसे प्राचीन लिखित भाषा का नाम बताइए। एक बात बताऊं, विश्व की के बजाय आपसे कई बार ये पूछता है भारत की सबसे प्राचीन भाषा, भारत की, भारत की पूछे, भारत की अगर बात की जाए तो याद रखना संस, संस्कृत। हाँ, संस्कृत का पाणिनि नाम का एक व्यक्ति है, उसने इसकी खोज की थी। विश्व की सबसे पुरानी जरूर है लेकिन लिखित मिलती है तो याद रखना सुमेरियन। कौन सी बताओगे? सुमेरियन। हाँ, एक आपने सभ्यता सुनी होगी आपके मेसो, मेसो, अरे वाह यार राहुल तूने बताया उत्तर। राहुल नाम का विद्यार्थी अब थोड़े दिनों में यूपी पुलिस का दोबारा पेपर होगा और ये बंदा लग गया, देख लेना बस। मेसोपोटामिया, मेसोपोटामिया, मेसोपोटामिया एक सभ्यता है, सभ्यता दोस्तों ये मध्य, मध्य एशिया में पड़ती है। कहां पड़ती है? मेसोपोटामिया सभ्यता को ही क्या बोलते हैं? सुमेरियन सभ्यता। और ये एक भाषा है दोस्तों, क्या एक भाषा ये भाषा है, और कैसी ये पुरानी है लेकिन कैसी भाषा ये लिखित, कैसी भाषा ये लिखित, याद रखना। लेकिन दुनिया की सबसे पुरानी भाषा का नाम मिले तो क्या बताओगे? अलग अलग क्षेत्रों पे अलग अलग मिलेगी, कोई फेमस का नहीं है ये। अगले प्रश्न को देखिए, एक छोटा सा प्रश्न पूछता हूं, गलत कोई नहीं बताएगा। यूट्यूब के जितने भी विद्यार्थी लाइव देख रहे हैं इस प्रश्न का उत्तर दोगे। भारत का, भारत का सबसे, सबसे बड़ा, बड़ा शहर कौन सा है? शहर कौन सा है? कौन सा है? मुझे नहीं पता, कमेंट सेक्शन में हर एक बच्चे का उत्तर आना चाहिए, नहीं हड्डियां तोड़ूंगा भाई साहब। उत्तर दो।
अब गुरुजी जनसंख्या पूछे जनसंख्या पूछे। सबसे बड़ा कौन सा शहर कौन सा है?
मुझे नहीं पता, सीधा उत्तर दे दे।
सबसे बड़ा शहर
ना गांव पूछो लाडी।
सभी का उत्तर आना चाहिए। अगर इसका उत्तर आपने दे दिया ना भाई साहब, 101 रुपए इनाम है, 101 रुपए इनाम भाई, इसका उत्तर दे दिया तो। भारत का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? वो क्या मुंबई? क्यों सब तो जाए मुंबई, कोलकाता। मोर बनाऊंगा थारा, डट जाओ बस। चल चमेली बाजार में तुझे झूला झुलाऊं। कोई कह रहा है मुंबई है, कोई कह रहा है कोई है। रुचिका चौधरी के तू पटा कौन के लाडी, यहाँ काम कौन चला है, यहाँ चौधरी लागे चौधरी को हवे को नहीं। अब देख तू ध्यान से, अगर ऐसा पर्सन आ जाए तो आपको एक ही शब्द सर्च करना है जिसका नाम क्या है, यानी कि किस में पूछा जा रहा है ये क्षेत्रफल। देखो आप एक बात बताइए, मार्कर बड़ा या मैं बड़ा? आपने क्या देखा? पूरा आकार देखा, पूरा साइज देखा और पूरा मेरा क्षेत्रफल देखा। ये क्या, ये तो छोटा सा है भाई। तो ऐसे कभी पर्सन आते हैं ना, ऐसे कभी पर्सन आते हैं तो दिमाग में क्या बिठाना है, एरिया। और एरिया के अकॉर्डिंग सबसे बड़ा जो शहर है वो कौन सा है? लगभग आपके 1485 वर्ग किलोमीटर में एरिया है। लेकिन पर्सन आ जाए भारत का सबसे बड़ा शहर जनसंख्या में, ये पर्सन में लिखेगा जनसंख्या की दृष्टि में बताइए, तब आपका राइट उत्तर हो जाएगा मुंबई। आवाज नहीं आ रही सर, आवाज नहीं आ रही, वो बीच में एक बार माइक हटा दिया था। किसी एक बच्चे ने भी मुंबई के अलावा यानी कि कोई उत्तर नहीं लिखा। पर्सन क्या मिलेगा? भारत का सबसे बड़ा शहर जनसंख्या की दृष्टि से मुंबई, जनसंख्या की दृष्टि से मुंबई। सीधा प्रश्न आ जाए भारत का सबसे बड़ा सिटी दिल्ली। याद रख लोगे दोस्तों, आगे मत बोलना कभी भी। कभी भी प्रश्न में ऐसे ना मिले ना आपको किसमें बताना है, तो दिमाग में क्या बिठाना है बस। आपसे प्रश्न आता ना भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है, अब आपने राजस्थान क्यों बोला? तो भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? क्योंकि आपने देखा, देखा बहुत बड़ा दिखता है सर मैप के अंदर, तो आपने क्षेत्रफल देखा, ऐसे ही यही बताना था बस। सॉरी सर गलत हो गया, विकास चौधरी भाई मारूंगा बहुत मैं।
चश्मा का नहीं देखा कोई, एक तो सामने काली चश्मा ले आनी आज। अरे ये पता है क्या, यहाँ पे काफी हाइट की वोल्टेज है और ये देखो यहाँ पे शीशा टूटा हुआ, इसकी सीधा नजरों में आता है और सबसे ज्यादा लैपटॉप मैं ही चलाता हूँ। अब ये थोड़े दिनों में तीन चार दिन हो गए, या तो मुझे नजर का चश्मा बनाना पड़ेगा। अब नजर वाला बनाऊंगा तो ग्यारह सौ बारह सौ रुपए लगेंगे। अब बजट अभी है ढीला, इसलिए ये सौ रुपए का चश्मे से काम चला रहा हूं भाई। भारतीय संविधान बात नहीं हो रहा आज, छोड़ू को नहीं को पचास परसेंट हो पहली। भारतीय संविधान की जीती फॉर्म में भारतीय संविधान के आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं का उल्लेख है? अब एक बात बताइए मुझे, अगर मैं आपसे बोलूं बाईस भाषाओं के नाम लिखने, बाईस भाषाओं के नाम लिखने, क्या ये बताइए मुझे बाईस भाषाओं में अंग्रेजी शामिल है क्या? अंग्रेजी शामिल है क्या? शामिल है क्या? क्या बाईस भाषाओं, भाषाओं में अंग्रेजी को शामिल किया गया क्या? प्रश्न पूछा मैंने, बाईस भाषाओं में क्या अंग्रेजी को शामिल किया गया है? क्या किया गया क्या? तो याद रखना अंग्रेजी शामिल है नहीं है। कर लोगे? अंग्रेजी बाईस में शामिल नहीं है दोस्तों। अगले प्रश्न को देखिए क्या दिया गया प्रश्न क्या अगला, सत्यमेव जयते कहां से ग्रहण किया गया? सत्यमेव जयते, याद रखना दोस्तों ये हमारा क्या है, एक आदर्श वाक्य, हमारे संविधान का आदर्श वाक्य क्या है ये भैया? आदर्श, आदर्श बोलो चाहे इसको बोल सकते हो राष्ट्रीय वाक्य। क्या बोलोगे? राष्ट्रीय वाक्य। वाक्य क्या होता है? शब्दों के मेल को वाक्य बोलते हैं, अक्षरों के मेल को शब्द बोला जाता है। ठीक है, आती हिंदी तो फिर तो आ जाए। सत्यमेव जयते को कहां से ग्रहण किया गया है? अगले पॉइंट पे देखिए, अगले प्रश्न पे बात नहीं करेंगे भाई साहब। भारत में सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा, भारत में कौन सी भाषा सबसे ज्यादा बोली जाती है दोस्तों? फटाफट से उत्तर दोगे भाई साहब। भारत में सबसे ज्यादा बोली जाने वाली भाषा का नाम अंग्रेजी, हिंदी, बांग्ला, तेलुगु। याद रखना दोस्तों, भारत में सबसे ज्यादा बोली जाने वाली भाषा का नाम तो है आपके एक नंबर पे हिंदी, और दो नंबर पे बोली जाती है आपके बांग्ला, और तीन नंबर पे बोली जाती है तमिल भाषा। भारत में एक नंबर पे बोली जाने वाली और विश्व में, विश्व में पहले नंबर पे है चीनी। क्या बताओगे? इस चीनी को ही बोलते हैं मदारिन, मदारिन। और दूसरी नंबर पे अंग्रेजी।
और तीसरे नंबर पे और चौथे नंबर पे स्पेनिश, स्पेनिश कौन सी? अगले प्रश्न को देखिए क्या दिया गया नेक्स्ट क्वेश्चन। आधुनिक युग का तुलसीदास किसे बोलते हैं? देखो इसका मतलब है आधुनिक युग का तुलसीदास बोलो, चाहे इसको आप बोल सकते हो आधुनिक युग का कवि, या आप बोल सकते हो भारत का राष्ट्रीय, राष्ट्रीय कवि। तो भारत का जो राष्ट्रीय कवि है दोस्तों, राष्ट्रीय कवि ये बताना है। तो राष्ट्रीय कवि का दर्जा किसको मिला है भारत में? राष्ट्रीय कवि का दर्जा तो याद रखना मैथिली शरण, और मैथिली शरण गुप्त की एक रचना याद रखना, रचना, रचना भारत, वेरी गुड, भारत भारती। तो भारत भारती नामक रचना किसकी है? मैथिली शरण गुप्त। और मैथिली शरण गुप्त को क्या बोलते हैं? भारत का राष्ट्रकवि, या इसे आधुनिक युग का क्या बोला जाता है? तुलसीदास, या तुलसी बोल सकते हो। क्या बोल सकते हो दोस्तों? तुलसी भी बोल सकते हो दोस्तों। Very good, very good, very good भाई, वेरी गुड, वेरी गुड, फटाफट उत्तर दे रहे हो। और ध्यान से सुन लेना भाई, जितने भी विद्यार्थी लाइव देख रहे हैं, अगर पीडीएफ से कोई रिलेटेड आपको जानकारी चाहिए तो पीडीएफ आपको चाहिए जीके की, मेन बात तो ये है। तो सारे विद्यार्थी व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हो, इस पे आप मैसेज कर देना, आपको ग्रुप में ऐड कर देगा, सारी क्लासों के पीडीएफ आपको मिलेंगे। शाम को सवा पांच बजे आपके जीके की धमाकेदार क्लास है, जो 10 मार्च वाले बच्चों के लिए और आपके 22 अप्रैल वाले बच्चों के लिए, यानी कि जिनका सपना आपकी बार 2024 में कुछ ना कुछ तो बनना है, चाहे रेलवे में लगो, चाहे एसएससी जीडी में, चाहे army में, तो भाई साहब इस चैनल को सब्सक्राइब करके बहुत बढ़िया प्लेटफॉर्म पे पहुंचे आप। तो प्रश्न संख्या कौन सा था अपना? संस्कृत व्याकरण। संस्कृत व्याकरण का जनक कौन है? संस्कृत व्याकरण का जनक बोले तो याद रखना आपके पाणिनि। कौन है भैया? पाणिनि। पाणिनि के द्वारा कोई रचना का नाम बताइए, रचना बताइए, कौन सी? अष्टाध्याय। अष्टाध्याय, अष्टाध्याय किसकी रचना है? पाणिनि की। अष्टाध्याय ये कई बार एग्जाम में आता है। अष्टाध्याय, अष्टाध्याय किसकी रचना है? पाणिनि की। पाणिनि ने किसकी जननी कहा जाता है पाणिनि को? संस्कृत। और संस्कृत भाषा से किसको लिया गया? हिंदी को। क्या लिया गया? एक बात बताइए, भारत की लिपि क्या है? भारत की लिपि, लिपि का मतलब क्या होता है? जैसे मैंने इस प्रकार इसको लिखा है ना, ये ऐसे अक्षर की बनावट, अक्षर को लिखने का ढंग, तो वो क्या होती है? लिपि। और हमारी लिपि क्या है? देवनागरी। तो देवनागरी। लेकिन अगर मैं आपसे पूछ लूं पंजाबी भाषा की लिपि, पंजाबी भाषा की, पंजाबी भाषा की, तो पंजाबी भाषा की लिपि का नाम है गुरु, गुरुमुखी। तो कई बार यह भी प्रश्न आता है। और ये देवनागरी की लिपि को कहां से ही ग्रहण किया गया है? संस्कृत से ही ग्रहण किया गया है। हिंदी को भी कहां से निकाला गया है? संस्कृत से ही निकाला गया है। अगले पॉइंट पे देखिए भाई, अगले प्रश्न पे क्या दिया गया, नेक्स्ट क्वेश्चन।
संसार का सबसे बड़ा महाकाव्य, संसार का सबसे बड़ा महाकाव्य, संसार का सबसे बड़ा महाकाव्य कौन सा है? महाभारत। एक बात बताइए मुझे, महाभारत के रचनाकार कौन है? महाभारत के रचनाकार कौन है? रचनाकार, तो यानी कि किसके द्वारा यह लिखा गया है? तो याद रखना वेद, वेद व्यास। और वेद व्यास के द्वारा क्या किया गया है? वेदों की रचना। किसकी भैया? वेदों की रचना भी किसने की है? वेद व्यास ने। तो वेदों की रचना भी किसने की है? वेद व्यास ने। और वेद व्यास के द्वारा ही क्या लिखा गया आपके? गीता। क्या लिखा गया है? गीता। लेकिन गीतांजलि की बात करें तो गीतांजलि, गीतांजलि किसकी है? गीतांजलि, तो गीतांजलि नामक जो रचना है वो किसकी है? जिसको पहला भारत, भारत की ओर से क्या मिला है? नोबेल पुरस्कार। हाँ, रविंद्रनाथ टैगोर। कितनी बार तो बताया आपको। अगले पॉइंट पे देखिए क्या दिया गया नेक्स्ट क्वेश्चन। हिंदी विषय, विषय के लिए प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे दिया गया था? हिंदी विषय के लिए सबसे पहले ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे दिया गया था आपके? याद रखना दोस्तों, ज्ञानपीठ पुरस्कार भारत का सबसे बड़ा, भारत का सर्वोच्च, सर्वोच्च साहित्य, साहित्य पुरस्कार। तो भारत का सबसे बड़ा साहित्य जो पुरस्कार है उसका नाम क्या है? ज्ञानपीठ पुरस्कार। ज्ञानपीठ पुरस्कार की स्थापना होती है 1961 में, लेकिन ज्ञानपीठ पुरस्कार जो दिया गया, दिया गया वह 1965 में, और सबसे पहले 1965 में मिला था जी, जी शंकर, शंकर कुरुप। तो सबसे पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार किसको मिला मलयालम भाषा के अंदर? तो जी शंकर कुरुप। लेकिन हिंदी भाषा पूछा, क्या बोला है? हिंदी भाषा, तो ये मिला था आपके महादेवी वर्मा या मुंशी प्रेमचंद या नागार्जुन या सुमित्रानंद पंत को। किसको मिला था? सुमित्रानंद पंत को। याद रखना, सुमित्रानंद पंत को। राइट उत्तर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन संख्या डी। भारत का महादेवी वर्मा का देखना पड़ेगा कौन सा क्या मिला हुआ है, क्या नंबर प्रश्न है यो? तो सुमित्रानंद पंत ही है इसका राइट। या मैं पुस्तक मिल, मिला हुआ है क्या? अच्छा, आगे देखते कोई अगले प्रश्न, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है ना? देखिए, सबसे अधिक बार बजट पेश किसके द्वारा किया गया, यानी कि किसके समय में बजट को सबसे ज्यादा पेश किया गया? Doctor Manmohan Singh, doctor P Chidambaram, Pranab Mukherjee या मोरारजी देसाई। तो सबसे ज्यादा जो बजट पेश हुआ था दोस्तों वह याद रखना मोरारजी देसाई। राइट उत्तर क्या मिलेगा इसका? एक याद रखना समाधि स्थल, समाधि स्थल। तो समाधि स्थल का नाम क्या है मेरे भाई? तो समाधि स्थल को बोलते हैं अबे, अबे घाट। कल रात को अच्छे से याद कराया था, इंपोर्टेड भी लिखाया था, अबे घाट। अबे घाट किसके समाधि स्थल का नाम है? मोरारजी देसाई। और मोरारजी देसाई का बर्थडे मनाया जाता है चार साल में एक बार। चार साल में एक बार का मतलब है वेरी गुड, उनतीस फरवरी को। तो उनतीस फरवरी को किसका बर्थडे आता है? मोरारजी देसाई। मोरारजी देसाई को याद रखना। और इस, मोरारजी देसाई को पहला यानी कि प्रथम पाक का, पाक का सर्वोच्च, सर्वोच्च, सर्वोच्च क्या मिला इसको? रतन। तो पाकिस्तान का जो सर्वोच्च रतन है उसका नाम आता है आपके सामने निशांत ए पाकिस्तान, निशांत, निशांत ए पाकिस्तान, निशांत ए पाकिस्तान नामक कहां का पुरस्कार है? जीतू बोलेगा। जीतू भारत का सबसे बड़ा पुरस्कार कौन सा है? कोई ना बोलिए भाई साहब, जीतू बोलेगा। जीतू भारत का सबसे बड़ा पुरस्कार कौन सा है? है? जोर दे दिमाग पर। जीतू नहीं बोलेगा तो सिद्धार्थ बोलेगा। भारत का सर्वोच्च पुरस्कार, जैसे पाकिस्तान का निशान है पाकिस्तान है तो अपना क्या है? भारत। यूपी पुलिस में आया हुआ है पर्सन। भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न। पाकिस्तान का क्या है? निशांत ए पाकिस्तान। और सबसे पहले भारत में किस व्यक्ति को ले लिया है? मोरारजी देसाई ने। कर लोगे? मोरारजी देसाई के समाधि स्थल का नाम और इसका बर्थडे किस तारीख को आएगा? 29 है। अगले प्रश्न पे देखता हूं दोस्तों क्या दिया गया। भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? जिस प्रकार शेक्सपियर नामक एक क्या है, अंग्रेजी लेखक है, बहुत सारी उसने रचनाएं लिखी है, जैसे जट जूलियट, और आपके जट जूलियट भी आती है, नेल्सन मंडेला नहीं है भारत में तो आपके ये कालिदास है। हाँ, Romeo and Juliet, Hamlet, Hamlet, Macbeth, ये सारी रचनाएं किसकी है? विलियम शेक्सपियर की। लेकिन विलियम शेक्सपियर भारत में उपमा किस व्यक्ति को मिली हुई है? तो याद रखना भारत का जो कालिदास है उसे क्या बोला जाता है? भारत का शेक्सपियर। कालिदास की दो रचना याद रखना। कितनी रचना? दो रचना याद रखना। एक का नाम आएगा आपके सामने मेघ, मेघदूत, और एक का नाम आएगा रघुवंश। और एक याद रखना अभी, अभिज्ञान, अभिज्ञान शकुंतलम। जीतू छोटी छोटी चीजें भूला क्यों है तू? पैर क्यों लावे? मारू। अगले पॉइंट को देखिए क्या दिया गया है। भारत का राष्ट्रीय गान जन गण मन को संविधान ने कब अपनाया था? दो दिन पहले अपनाया था, बस दो दिन पहले अपनाया है, दो दिन पहले अपनाया, यानी कि जब संविधान लागू हो रहा उससे दो दिन पहले। याद रखना, अगर ये ना मिले तो याद रखना अंतिम, अंतिम बैठक, अंतिम बैठक या बारहवीं बैठक। तो संविधान निर्माण की कौन सी बैठक में हमने ये राष्ट्रीय गान को राष्ट्रीय दर्जा दिया? अंतिम बैठक। कौन सी बैठक? बारहवीं। और कौन सी तारीख को? इस दिन तीन बातें याद रखना। एक, हमारे देश का क्या होगा? राष्ट्र अध्यक्ष। क्या होगा? राष्ट्र अध्यक्ष, यानी कि क्या पद लिया? राष्ट्रपति। क्या पद लिया? तो हमारे देश का एक राष्ट्र अध्यक्ष होगा, हम क्या बोलेंगे? राष्ट्रपति। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद होगा। ये बात कब अपनाई? 24 जनवरी 1950 को। एक हमारे देश का क्या होगा? राष्ट्रीय गीत। क्या होगा? राष्ट्रीय गीत वंदे, वंदे मातरम। तो इसको भी कब अपनाया हमने? 24 जनवरी। और एक चीज रह गई, एक चीज बोलेगा ये लड़का निकित, एक चीज क्या अपनाई इस दिन? तीन चीजें लिए, दो तो बता दिए, एक और बता दे। हाँ, राष्ट्रीय गान। तो राष्ट्रीय गान, तो राष्ट्रीय गान को अपनाइए। तीनों इसी तारीख को याद, ये तीनों बातें इसी तारीख को याद रखनी है, तीनों बातें। संविधान निर्माण की अंतिम बैठक थी, प्रथम बैठक 9 दिसंबर 1946 को, पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को। लाडले उन्नीस सौ उनचास ना करे, पेपर में फेल हो लेगा। ये क्या कर रहा है, उन्नीस सौ उनचास क्यों लिख रहा है? तभी तो मैं आपके कमेंट नहीं देखता, उल्टी सीधी बातें लिखते रहते हो। तो संविधान निर्माण की पहली बैठक कब हुई थी? 9 दिसंबर 1946 को। और दूसरी बैठक पूछे तो याद रखना आपके 11 दिसंबर 1946 को। और इस पहली बैठक में कैसा अध्यक्ष बना था? अस्थायी। कैसा अध्यक्ष बना था? और वो था डॉक्टर सचिदा, सच्चिदानंद सिन्हा। और दूसरी बैठक में अध्यक्ष कैसा बना? स्थायी अध्यक्ष, जिसका नाम आता है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो हमारे देश का पहला प्रधानमंत्री है, राष्ट्रपति, पहला प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू। इसको कौन से गांधी बोलते हैं? इसको कौन सा गांधी बोलते हैं? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। बिहार का गांधी। कल बताया था यार, कल वाली 3 घंटे क्लास देखोगे तभी तो याद रहेंगी चीजें। कल वाली क्लास से बहुत सारे प्रश्न है। अगले प्रश्न को देखिए, राष्ट्रगान को गाने में कितना समय लगता है, इसके ऊपर डिबेट नहीं करूंगा भाई बिल्कुल भी। राष्ट्रीय गान को गाने में कितना समय लगता है? 52 है। और राष्ट्रीय गीत की बात करूं तो राष्ट्रीय गीत के लिए 65 सेकंड, राष्ट्रीय गान के लिए 52 सेकंड। राष्ट्रीय गान को लिया गया है गीतांजलि पुस्तक से। कई बार प्रश्न आ सकता है कि राष्ट्रीय गान को कहां से लिया गया है गुरुजी, तो याद रखना आपके राष्ट्रीय गान को किस बुक से लिया गया, बुक पूछ लेता है तो याद रखना गीतांजलि।
और अगर प्रश्न आ जाए आपके राष्ट्रीय गीत, क्या जगह? राष्ट्रीय गीत, तो राष्ट्रीय गीत का याद रखना आपके भैया आनंद, आनंद मठ, तो आनंद मठ। और आनंद मठ किसने लिखा है? बंकिम चंद्र है। लेकिन गीतांजलि लिखी है रविंद्रनाथ। रविंद्रनाथ टैगोर को कहा जाता है गुरुदेव। क्या बोलते हैं? और गुरुदेव कहने वाला व्यक्ति कौन था? महात्मा गांधी। अगले पॉइंट को देखिए भाई, अगले प्रश्न में क्या देने लग रहे हैं। हाँ, राष्ट्रीय गीत बात कर ली, कोई दिक्कत नहीं है। पैंसठ सेकंड। भारत का राष्ट्रीय पशु सबने बेरा भाई, थाने डर भी लगता होगा इस पशु तय, बाघ। भारत का राष्ट्रीय पशु याद रखना है बाघ। क्या रखोगे भाई? बाघ। एक बात बताता हूं, सन उन्नीस सौ तिहत्तर, तिहत्तर से पूर्व, तिहत्तर से जो पूर्व था वो कौन था? कैसे शेर थे ये? एशियाई शेर। और ये एशियाई शेर कहां पाए जाते हैं? लेकिन ये अब क्या बन गया? और बाघ याद रखना उन्नीस सौ कब बना, क्या मिला इसको? तो भारत में राष्ट्रीय पशु बाघ को दर्जा कब मिलता? उन्नीस सौ। और भारत के किस राज्य में बाघ ज्यादा पाए जाते हैं? राज्य पूछ लेगा, एमपी है, इसीलिए तो इसको बोलते हैं टाइगर स्टेट। क्या बोलते हैं? टाइगर स्टेट, यानी कि टाइगर प्रदेश किस राज्य को बोला गया है? भारत में सर्वाधिक बाघ कहां पाए जाते हैं? और याद रखना दोस्तों, पूरी दुनिया के सत्तर परसेंट बाघ भारत में ही है। इसका मतलब विश्व में सबसे ज्यादा बाघों की संख्या वाला देश है। विश्व में सर्वाधिक सांप कहां पाए जाते हैं? सांप। एक बहुत बड़ा जंगल है, बहुत बड़ा जंगल, बहुत बड़ा जंगल, अमेजन जंगल की बात कर रहा हूं, जंगल अमेजन, यानी कि ब्राजील। ब्राजील देश को क्या बोला जाता है? सांपों का देश। ये ऑफलाइन के जितने विद्यार्थी हैं, कुणिया तक हाथ जोड़ दिया मैं, मेरे क्यों जोड़ दिया? ये सांपों वाला पर्सन कई बार बता दिया और टेस्ट में भी आ चुका, फिर भी किसी एक बच्चे से यह नहीं निकला गुरुजी ब्राजील देश को सांपों का देश बोलते हैं। और अभी बोल दूं ना सूर्योदय का देश किसको बोलते हैं? जापान बोलेंगे, क्योंकि सारा दिन रील देखते रहते हैं, मिचेड़ी आंख क्या होने हुचू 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 हुचू, ये जापान देख देख के पागल हो रहे हैं। सांपा ने कोई कौन देखा है? सांपों का देश ब्राजील, रख लोगे याद? एक बात बताऊं लाडले, जितने टेस्ट ले लिए वो पर्सन गलत क्यों करते हो भाई? वो सीट तो आपके हाथ में आ गई, आत्मा आईडी चीज थे जान कौन दो टेस्ट मुखिया जान दी रहे, मारू बहुत हूं।
संविधान के किस अनुच्छेद में वार्षिक वित्तीय बजट को वर्णित किया गया? अब कई जगह कई बंदे ऐसे होंगे यूट्यूब पर आओगे और देखेंगे, कहेंगे यो किसा मास्टर कार्टून है, मजे लेवे, बड़ा है भाई वहां की अतरा ही बाड़ांगे। ठीक है, आपने क्या करना भाई, सिलेक्शन है, एक सिलेक्शन लेना भाई एक बंदे ने। तने क्या सिलेक्शन चाहिए रे? एक। तने क्या चाहिए? एक, बस एक सीट लेनी है। ये ना भाई साहब सीट दो चाहिए, लाडू दो चाहिए, कोई चीज हो दो दो लेगा भाई, तो मरेगा यो। देखो ये गुड़िया बहुत पढ़ती है, स्टूडेंट है पुरानी मेरी 2000 शायद 20-21 की स्टूडेंट है ये रुचिका चौधरी, अभी भी दरबट भटक रही है, नहीं लग जाऊं कहीं पे। 2018-20 की पता नहीं कितने की है। ध्यान से सुना, ये अच्छा पर्सन है, रुचिका गुड़िया ने बहुत शानदार उत्तर दिया। बजट याद रखना दोस्तों, बजट शब्द भारतीय संविधान में नहीं है, पहली बात तो ये, बजट शब्द तो भारतीय संविधान में है ही नहीं। इसकी जगह नाम क्या मिलेगा? वित्तीय, वित्तीय वार्षिक, वित्तीय वार्षिक, यानी कि वित्तीय वार्षिक या वार्षिक वित्तीय, क्या मिलेगा? वार्षिक वित्तीय। ये शब्द है और ये शब्द कहां पे परिभाषित किया गया है? पूरे साल भर में जितना भी खर्चा होना है, कहां इन्वेस्ट करना है, उसको हम एक क्या बोलते हैं? बजट। आपला घर का कौन क्या करे बजट बाजट बना लो रे, ये 10 बोरी चना हुए ना, चना ना खाना भी तो है पूरा साल है, एक एक बोरी बेचा को नहीं घर का, 3 महीने बाद एक बोरी बेच दी, ये फीस जमा करा दी, 2 महीने बाद में एक बोरी बेच दी। जो गरम गरीब परिवार के जो है ना, वो खेती के अनाज को घर पे रखते हैं, कहते हैं ग्वार को छठे महीने बेचेंगे जब गुड़िया की शादी करेंगे। वो एक प्रकार का बजट घर वाले ही बनाते हैं। इसी प्रकार केंद्र सरकार भी बजट बनाती है। तो बजट नाम का कोई शब्द नहीं है, वित्तीय वार्षिक बजट इसको बोलते हैं। ये आर्टिकल 112 के तहत आपको ये ध्यान देना। और कौन पेश करता है भैया? संसद के द्वारा। किसके द्वारा? संसद के द्वारा तैयार करता है, उसको पेश कौन करेगा? वित्त मंत्री। कौन करेगा भैया? वित्त मंत्री। और लास्ट में साइन किसका होगा? जब पेश होने से पहले साइन किसका होगा? राष्ट्रपति का। अगले प्रश्न को देखिए क्या दिया गया। राष्ट्रीय गान जनगणमन के रचयिता का अभी बताया था दोस्तों, अभी बताया था मैंने। अच्छा 2023 की गुड़िया है क्या ये? भारत का राष्ट्रीय चिन्ह को भारत सरकार ने कब अपनाया? ये तो ऑनलाइन पे बोल रही है, तो पुरानी स्टूडेंट है ये। फिर बच्चे सोचेंगे अभी तक लगी नहीं क्या, पढ़ती तो बहुत है पर ये नहीं पता पढ़ना क्या है छोड़ना क्या है। बस किताबें ले आते दस पंद्रह और बहुत पढ़ते पढ़ते पढ़ते, और जो पेपर में आते तब यार यो पढ़े जरूर है, किया हो गए होंगे, क्योंकि मैं चारों ऑप्शन मैंने ईशा लगा यो भी उसका, यो तो होएगो, अरे यो भी उसका, यो उसका, ये पर्सन छोड़ दो। यहाँ गोल चकीरा करके पेपर में कई पर्सन थे छोड़िया हो, फिर बाद में क्या के कराएंगे, के कराए, इतना टाइम हो जाए, और मैडम रह गया पर्सन छोड़ दे, फिर बाद में मेरिट नाम को नहीं आओ थारो। तो पढ़ना क्या है, पढ़ना छोड़ना क्या है, तो सारी बातें RAKESH CHOUDHARY आपको बताएगा। बस धीरे धीरे चलते रहे आप। राष्ट्रीय चिन्ह को भारत सरकार ने कब अपनाया? जिस दिन भारतीय संविधान लागू हुआ, छब्बीस जनवरी। क्या हो गया? चौबीस जनवरी है यो। चौबीस जनवरी ने एक राष्ट्रपति, राष्ट्रीय गान, राष्ट्रीय गीत। अगले प्रश्न को देखिए दोस्तों, भारत का राष्ट्रीय वृक्ष कौन सा है? भारत का राष्ट्रीय जो वृक्ष है वो याद रखना आपको बरगद। काम की बात सुन लो रे, पीपल की कहानी आजा। तो कौन सा गुण गुण लाग रहे? महात्मा, महात्मा बुद्ध को, महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति, ज्ञान की प्राप्ति। तो महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति किस पेड़ के नीचे हुई थी? पीपल एक पूजनीय वृक्ष है, धार्मिक वृक्ष में गिना जाता है। याद रखना, एक साल वृक्ष क्या मिलेगा? एक मिलेगा वट, क्या मिलेगा? और एक आपने सुना होगा महावीर स्वामी, सुना है महावीर स्वामी? महावीर स्वामी को ज्ञान की प्राप्ति, तो महावीर स्वामी को जो ज्ञान की प्राप्ति हुई थी वो किस पेड़ के नीचे मिली? साल या वट। जबकि महात्मा बुद्ध को पीपल। तो आपने बौद्ध धर्म को अच्छे से पढ़ लिया, तब दिमाग में पीपल बैठ गया, और जब राष्ट्रीय वृक्ष पूछा तो आपने उत्तर क्या दे दिया? ऐसे मेरिट में कहां चले जाओगे आप? नीचे चले जाओगे, नीचे ही नीचे। बरगद मोटो एड एड पत्ता होएगा, एड एड, एक एक पत्ता का वजन हुआ तीन तीन किलो, एड एड पत्ता, पत्ता ने नहीं गिर गया और तेरी गए, एक ही पत्तो चला है। मजाक करो, इतने बड़े पत्ते नहीं होते, मजाक एज ए फन कर रहा हूं भाई। आगे देखिए, ये अभी बताया था महाभारत के रचयिताकार। क्या हो गया, क्या हो गया, क्या हो गया? ठीक है क्या?
क्या बताऊं, वेद वेद व्यास है, क्या बताऊं इसका, करा तो दिया, उन बच्चों को पता है, पागल है, होशियार हैं दोनों, चेले कहेंगे बेरो कितने। प्रत्येक वर्ष हिंदी दिवस कब मनाया था, ये भी करवा दिया भाई। हिंदी दिवस की अगर बात करें तो चौदह, ये पिछले पर्सन में एक्सप्लेनेशन कर दी, टाइम वेस्ट नहीं कर रहा भाई, कई बाद में बोलो गुरुजी थे तो टाइम बहुत ले लो, क्या करूं भाई, सिलेक्शन, सफलता, सक्सेस मिलना बहुत मुश्किल है। जब तक तोड़ेंगे नहीं, जब तक छोड़ेंगे नहीं रे। र र र बस डटो। भारतीय बजट के प्रेरणा किसे माना जाता है? जो बजट शब्द है ये किसने शुरू किया? उत्तर बताइए भाई। Lord Macaulay, Lord Curzon, James William या लॉर्ड कैनिंग भाई? क्या नंबर प्रश्न है यो? इकतीस, बत्तीसवां है क्या? तो इसका राइट उत्तर होगा आपके जेम्स विलियम्स को माना जाता है। किसको माना जाता है? जेम्स विलियम को। ऑप्शन संख्या सी भाई। लॉर्ड कर्जन के बारे में एक बात सुनना, बंगाल, बंगाल विभाजन। तो बंगाल विभाजन किसके समय? बंगाल विभाजन हुआ था लॉर्ड कर्जन के समय 1905 में। लॉर्ड मैकाले को अंग्रेजी, अंग्रेजी शिक्षा का क्या बोलते हैं? जनक। तो भारत में अंग्रेजी शिक्षा देने वाला व्यक्ति कौन था? लॉर्ड मैकाले। तो कई बार यह आता है, एक मिलेगा बुनियादी, बुनियादी शिक्षा, ये पर्सन जो बता देगा ना, मैं वाकई में मानता हूं वो बच्चा पढ़ने वाला। बुनियादी शिक्षा देने वाले व्यक्ति का नाम बताइए, बुनियादी शिक्षा किस व्यक्ति के द्वारा दी गई? बुनियादी शिक्षा, ऑप्शन कौन दो? ए है ऑप्शन नटेड़ा है घर का, देनो को नहीं। एक तो वीडियो को जिसने लाइक नहीं किया वो सेशन को लाइक करे, और जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब करे, और वीडियो को शेयर नहीं किया शेयर करे। और सवा पांच बजे भाई साहब बिना कहे हर एक व्यक्ति मेरी क्लास में जुड़ेगा। अगर 10 मार्च के पेपर में आपको लगना है तो आना पड़ेगा। देखो बुनियादी शिक्षा, बुनियादी शिक्षा, I am also new student. Hacker नाम को बालक तीन दिन वो भटकन लग रहे हो, क्या न्यू स्टूडेंट पुरानो हो लियो रे। महात्मा गांधी, तो महात्मा गांधी को क्या बोलते हैं? बुनियादी शिक्षा का जनक माना जाता है, जबकि लॉर्ड मैकाले को अंग्रेजी शिक्षा का जनक माना जाता है। लॉर्ड कैनिंग के बारे में सुनना, भारत का, भारत का अंतिम, अंतिम Very very most governor general. तो भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? Lord Canning. और एक बात याद रखना, भारत का, भारत का प्रथम, प्रथम वायस रॉय। तो भारत का प्रथम वायसराय कौन था? Lord Canning. और इसके समय में देश में क्या हुई थी? पहली अठारह सौ सत्तावन की। तो कई बार यह प्रश्न आता है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति किस गवर्नर जनरल के समय हुई थी? कर लोगे दोस्त? दोस्त तुम दोनों आए हो बाहर से, मैं चाहता हूं अब की बार agniveer आप ही बनो, क्योंकि ये तो चिल्लावे हैं, ये तो न्यू अरेजी है, कोई भी पोस्ट बड़ा में। जयपुर की एक चीज बहुत फेमस है, पोस बड़े, पोस बड़े है, पोस, पोस बड़े है या पड़े, पड़े हैं? पोस बड़े, पोस बड़े एक प्रकार का क्या होता है भाई, लंगर होता है, एक भंडारा होता है। जयपुर में नाम है ये पोस बड़े, मैंने पहली बार सुना। और इतनी जनता आती है दोस्तों, आप सोचोगे नहीं। शाम को पोस बड़े लगते हैं ना, तो आसपास के जितने भी घर है ना, उनकी गैस चूल्हा बंद रहता है। पूरी फैमिली, जच्चे से लेकर आपके बच्चे तक, जच्चे से लेकर बच्चे तक पूरा लाइन से, मम्मी मैं पीछे रह गया, पापा मैं रह गया, आजा गना आजा, पूरी भीड़ भाई दबा के पोस बड़े। ये क्या होता है, सेवा की जाती है, धर्म किया जाता है और करना भी चाहिए। धर्म करो और धर्म करोगे तभी तो कोई खाएगा। मैं तो भाई चार पांच रगड़ के आ गया जयपुर का पोस बड़ा तो। के शर्म है, कोई शर्म को नहीं। और के खाने के लिए बनाते हैं। अब देखो पंजाब में आप कभी जाना, मैं तो बहुत बार गया हूं, लंगर सुना है पंजाब गुरुद्वारा, गुरुद्वारा में वीआईपी लोग भाई खाने जाते हैं स्पेशल। जब मन नहीं होता ना, घर पे खाना नहीं बन रहा, स्पेशल गुरुद्वारे लंगर चखने के लिए जाते हैं पंजाब में। और एक सरदार ही है जो इतना दान करता है, पूरे भारत में कोई दान नहीं करता। आगे देखिए वैट संबंधित है, वैट एक प्रकार का कर है और ये आपके बिक्री कर है। ये कैसा कर है भैया? वैट कैसा कर है? आपके बिक्री कर है। आगे देखिए भाई क्या दिया गया, अगले प्रश्न में देखिए क्या दिया गया। राष्ट्रीय गान को पहली बार 1911 में कब गाया गया? 1911 में गाया गया था, लेकिन कांग्रेस पार्टी का कौन सा अधिवेशन था? याद रखना सत्ताईसवां, सत्ताईसवां अधिवेशन था। ये कौन सा अधिवेशन था? सत्ताईसवां। और ये सत्ताईसवां अधिवेशन कहां पर भैया? कोलकाता। और याद रखना ये किस तारीख को गाया गया? 27 दिसंबर 1911 में। और बताते हैं कि भारत के दो प्रमुख अतिथि आए थे, एक का नाम आता है जॉर्ज पंचम और उसकी मैडम, मैडम मेरी, मेरी नहीं उसी की मैडम, मैडम मेरी नाम है <laughs> जॉर्ज पंचम और मैडम मेरी, उसी की है मैडम है जॉर्ज, जॉर्ज पंचम।
जॉर्ज पंचम, मैडम मैडम मेरी। तो मैडम मेरी और जॉर्ज पंचम के इनके स्वागत में welcome करने में कौन सा सॉन्ग गाया गया आपके? राष्ट्रीय गान। और कब गाया गया? 1900। और कांग्रेस पार्टी के कौन से नंबर का अधिवेशन? अब एक शब्द और याद रखना, इसी में आ जाएगा शायद, वो बताने की जरूरत नहीं, इसी के अंदर प्रश्न है, ध्यान से देखना। अगले पॉइंट को देखिए क्या दिया गया। भारतीय राष्ट्रीय गीत को सर्वप्रथम कब गाएगा? तो राष्ट्रीय गीत को जो गाया गया था ये संविधान, सॉरी, कांग्रेस पार्टी का ग्यारहवां अधिवेशन है। कौन सा ये? और ये कब गाया जा रहा है? और ये आपके भैया कोलकाता में ये गाया गया था आपके 28 दिसंबर, 28 दिसंबर 1896 में, 28 दिसंबर 1896 में। और याद रखना दोस्तों, जो आपके राष्ट्रीय गीत है, राष्ट्रीय गीत का नाम क्या है? वंदे मात, वंदे मातरम। एक बात बता, कोई नहीं बोलेगा, राहुल एक व्यक्ति बोलेगा। राहुल, वंदे मातरम को राष्ट्रीय शब्द कब मिला? कोई नहीं बोलेगा, please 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 please. Very good, excellent. 24 जनवरी 1950, 24 जनवरी 1950 को इस शब्द के आगे क्या लग गया? ये आपका राष्ट्रीय बन गया, यानी कि नेशनल आपके क्या बन गया? सॉन्ग बन गया आपके। कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं? Very good. सर आपकी शादी हो गई क्या भाई साहब? भाई शादी हो गई, एक गुड़िया है ढाई साल की। हाँ, रुचि कोलकाता बता रही है, ठीक है जी। अगले प्रश्न बढ़ो क्या? पेट में चूहा कूदने लग गया, चूहा कह रहे भाई रोटी राटी गालो। राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम का प्रथम प्रकाशन किस ग्रंथ में किया गया? राष्ट्रीय गीत पूछ रहा है, अरे राष्ट्रीय गीत है। एक बात बताइए, राष्ट्रीय गीत कहां से लिया गया है? पूछ क्या रहा है? राष्ट्रीय गीत, अगर राष्ट्रीय गान का पूछ ले, राष्ट्रीय गान, राष्ट्रीय गान का जो प्रकाशन है ना, प्रकाशन वो किसमें किया गया है और ये कब किया गया? 1912 में। लेकिन राष्ट्रीय गीत को वंदे मातरम का प्रथम प्रकाशन किस ग्रंथ से किया गया? इसके अंदर ये है प्रकाशन। अगले प्रश्न को देखिए क्या दिया गया नेक्स्ट। चीजों को समझा करो यार, प्रश्न को पूरा पढ़ना है। ये उत्तर सही होगा। अब ये उत्तर यहां क्या पूछ लिया, राष्ट्रीय गान। तो ये प्रश्न कई बार अपन गलती कर देते पढ़ने में लाडले। अंशुल, अंशुल बता रहा है कि तत्वबोधिनी पत्रिका सी उत्तर बता रहा है, तो तत्वबोधिनी तो उसमें भी था। अरे यहां पे क्या पूछ रहा है, राष्ट्रीय गीत है लाडले, और यहां पे क्या है? अब सही हो जाएगा, यहां पे आपका राइट उत्तर है।
वो गीत था, ये गान है। बस ऐसे ही पेपर में प्रश्न आते हैं, और तेरी गीत पूछो रे, और मैं बतायो गान, ईब की करा, ई बाइक की ना करा, अगले पेपर की तैयारी कर ले। कंपटीशन में लाखों बालक बैठे करे, अरे कितनी बार बताया पर्सन ने पूरा पढ़े करो। मारू बहुत हूं भाई, चश्मा लगा के उतार के नहीं। <laughs> वेरी गुड, पढ़ तो लेन दिया अगर पर्सन लाड ले, पढ़नी कौन देता, उससे पहले उत्तर बताने लग गए। ये बालक फौजी लगेंगे, फौजी। भारत का राष्ट्रीय फूल क्या है? अब एक बात बताएगा मुझे, जीतू बोलेगा, जीतू जो कमल नामक जो फूल है ये भारत के कितने राज्यों का भी है? राज्यों का भी है। और कितने राज्यों का है? और तीन राज्यों के नाम बताएगा सिद्धार्थ। वेरी गुड, सिद्धार्थ बोलेगा, कोई नहीं बोलेगा। एक हरियाणा बेटा, और एक वो राज्य नहीं रहा, अब अब वो राज्य नहीं रहा, राज्य छीन लिया। इतना हिंट दे दिया यार। आप मीडिया में नहीं रहते, आप इंस्टाग्राम की रील पे रहते हो। हम्म, कैटरीना क्या कर रही है, ऐश्वर्या क्या कर रही है, ओहो ये क्या ड्रेस है, मारूंगा मैं। मैंने क्या बोला, राज्य का दर्जा छीन लिया। वो क्या झारखंड झारखंड झारखंड। एक और बता दो, दीपक का प्रमुख शहर है, दीपक का प्रमुख शहर है, इसरो का मुख्यालय वहां पे, इसरो का मुख्यालय चिन्ना स्वामी मुत्तु स्वामी अय्यर, वेणुगोपाल अय्यर नामक एक के खेल का स्टेडियम पड़ता है वहां पे। तो चेपक स्टेडियम है, चेपोक स्टेडियम है। भारत का उद्यान बोला जाता है कर्नाटक है, बगीचों का शहर है। एक बात बताओ दोस्तों, इतने हिंट देता हूं, इतनी सरल तरीके से, मुझसे इजी इजी वे में कोई नहीं पढ़ा सकता यूट्यूब के ऊपर, इतने सरल में। पर्सन की जो लैंग्वेज है, पर्सन का जो लेवल है ना, बिल्कुल उसको पानी कर देता हूं, पानी पानी। फिर भी उत्तर नहीं बताते यार तुम, क्या बताओ। गुरुजी प्रणाम, ये प्रणाम वो है तेरी हरदोई, क्लास खत्म होगी भाई। अगला देखिए भाई साहब, राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम के रचयिताकार पढ़ चुके, बार बार बताने की जरूरत नहीं है। राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम के रचयिताकार बंकिम चंद्र। अगला देखिए, भारत का झंडा गीत के लेखक, झंडा ऊंचा रहे हमारा विश्व तिरंगा प्यारा, श्यामलाल गुप्त। वेरी गुड लाडले, वेरी गुड।
शांति सन्नाटो एकदम किलर साइलेंट हो जाओ तो हम कई बार तो। प्रथम हिंदू विधि निर्माता कौन थे? नहीं मनु। कौन थे भैया? मनु बताओगे। प्रथम हिंदू विधि निर्माता का नाम पूछे तो मनु बताना आपको। भारत का आइंस्टाइन किसे कहा जाता है? भारत का आइंस्टाइन किसे कहा जाता है? ये प्रश्न सभी के लिए वीडियो के कमेंट में सारे बच्चे बताओगे, वीडियो के कमेंट में कमेंट करोगे भाई, सारे सारे बच्चे कमेंट करके बताओगे सारे। फटाफट बताइए क्लास आपको कैसी लगी। और भाई इस प्रकार के आपको नोट्स चाहिए, अगर इस प्रकार के आपको नोट्स चाहिए, टाइमिंग किस प्रकार क्लास होती है, सारी अपडेट आपको ग्रुप में मिल जाएगी। तो ये सारे बच्चे इससे जुड़ जाओ भाई आप। और सुनना भाई साहब, ए है नंबर को नहीं <laughs> आठ बजे मजाक की सौ बात है, आठ बजे आपके साइंस मैथ की क्लास। किसकी क्लास भैया? सुबह आपके मैथ की क्लास। इंस्टा नहीं चलाता मैं जिंदगी में, कभी इंस्टा नहीं चलाता, इंस्टा दुनिया को खत्म करती है। नौ बजे आपके साइंस की क्लास और ग्यारह बजे आपके जीके की क्लास और फिर सवा यानी कि सत्रह बज के पंद्रह मिनट में फिर जीके की मैराथन। अब ध्यान से सुनना दोस्तों, काम की बात सुन लो, पहले बता रहा हूं अभी, बहुत बढ़िया बात है। अगर आ, आप हमारे पास जयपुर में हमारी संस्था में आके पढ़ना चाहते हो, क्या फीस रहेगी, रहना पीना खाना किस प्रकार है, तो आप एक काम करना, हमारे सूबेदार सुरेंद्र खिचड़ जी को कॉल करके, ऑफर चल रहा है, ऑफलाइन आके पढ़ लो, ऑफर बहुत बढ़िया चल रहा है। अठहत्तर एक सौ अड़तीस है सत्तर जीरो बयासी, इस नंबर पे कॉल करके अपने बैच के बारे में पूछ सकते हो कि किस प्रकार बैच को प्रोवाइड करवाते हो सर आप, क्या फीस रहेगी। क्लास की कोई फीस नहीं है, बस आपसे रहने की खाने की बस यही फीस लेते हैं बस। फिजिकल ग्राउंड फ्री, हर सैटरडे को रात को थिएटर के अंदर एक मूवी फ्री, और वो भी कौन सी भैया, मोटिवेशनल। कल भैया परमाणु मूवी देखेंगे, परमाणु मूवी देखेंगे, ठीक है। तो आज की क्लास को यहीं पे फिनिश करते हैं, मिलते हैं शाम को सवा पांच बजे। जय हिंद, वंदे मातरम।